Drishti IAS के ऑडियो Article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा Article द हिंदू में छपे लेख national shame on gender sensitisation और rape impunity and state of denial के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह ऑडियो Article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के सामाजिक मुद्दे खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। भारत में महिला सुरक्षा। भारत में महिला सुरक्षा का मुद्दा हमेशा ही चिंता का विषय रहा है और समय-समय पर महिलाओं के साथ होने वाला जघन्य अपराध आम जनमानस को झकझोरता रहा है। बीते दिनों हैदराबाद की महिला वेटनरी डॉक्टर के साथ हुआ सामूहिक दुष्कर्म इसी का एक घिनौना उदाहरण है। कहने की जरूरत नहीं कि यह कोई इकलौती घटना नहीं है। इसके बाद देश के दूसरे राज्यों से भी अमानवीय वारदातों की कई खबरें आई हैं। राजस्थान, झारखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और अन्य राज्यों से लगातार आ रही खबरों ने आग में घी का काम किया है। ऐसे में महिला सुरक्षा पर चर्चा की दरकार बढ़ जाती है। जब बात महिला सुरक्षा की आती है तो सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि सुरक्षा होती क्या है। आदिम समाज में मनुष्य को यह खतरा था कि कोई भी कभी भी उसे नुकसान पहुंचा सकता है, चाहे वह आदिम हो या जानवर। लेकिन सभ्यता के विकास के साथ समाज परिपक्व होता गया और लोग इस खतरे से मुक्त होने लगे। सरल शब्दों में कहें तो सुरक्षा एक ऐसी परिस्थिति है जिसमें एक व्यक्ति भयमुक्त और संकोच रहित होकर अपने व्यक्तित्व का विकास कर सके और गरिमामय या सहज जीवन जी सके। हो सकता है कि यह सुरक्षा दुनिया के एक बड़े वर्ग को मुहैया भी हुई हो, लेकिन दुनिया की आधी आबादी यानी महिलाएं आज भी इस भय से मुक्त नहीं हो पाई हैं। चाहे घर की बात हो या घर के बाहर के सफ़र की या फिर कार्यस्थल की, वे अपने आप को हर जगह असुरक्षित महसूस करती हैं। अगर हमारे देश की बात करें तो रक्षा के क्षेत्र में सर्वाधिक खर्च करने वाले देशों में शुमार भारत महिलाओं को भयमुक्त सहज जीवन जीने की परिस्थितियां उपलब्ध नहीं करा पा रहा है। यदि हम कानूनी और विधिक रूप से महिला सुरक्षा को समझना चाहें तो इसका दायरा बेहद विस्तृत पाते हैं। महिला के खिलाफ होने वाले अपराधों में घरेलू हिंसा, यौन दुर्व्यवहार, यौन शोषण, कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न, अवैध स्थानांतरण, खरीद फरोख्त, eve teasing, stalking, acid attack, हत्या आदि जैसे शर्मनाक कृत्य शामिल हैं। अगर देश में महिला सुरक्षा की हालिया स्थिति की बात की जाए तो स्थिति बेहद भयावह है। इसे हम कुछ भयावह सामाजिक अत्याचार दर्शाने वाले आंकड़ों के माध्यम से समझ सकते हैं।
आइए जानते हैं कि महिला से जुड़े अपराधों पर आंकड़े क्या कहते हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक देश के 20 लाख से ज़्यादा आबादी वाले 19 प्रमुख शहरों में दुष्कर्म के सबसे अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। 2016 में देश भर में महिलाओं के साथ दुष्कर्म के कुल अड़तीस हज़ार नौ सौ सैंतालीस मामले आए थे, यानी हर रोज औसतन 600 से ज़्यादा महिलाएँ दुष्कर्म का शिकार हुईं। इसमें से 33 प्रतिशत मामले अकेले देश की राजधानी के थे। तुलनात्मक रूप से देखा जाए तो वर्ष 2013 में भारत में दुष्कर्म की घटनाओं की संख्या बढ़कर तैंतीस हज़ार सात सौ सात हो गई और जो 2012 में चौबीस हज़ार नौ सौ तेईस थी। वर्ष 2013 में पंद्रह हज़ार पाँच सौ छप्पन मामलों में दुष्कर्म पीड़ितों की उम्र 18 से 30 वर्ष थी। सबसे भयावह बात यह है कि यौन शोषण का शिकार होने वाले बच्चों का प्रतिशत तेज़ी से बढ़ रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के एक अध्ययन के अनुसार भारत में हर चौरानवे मिनट में एक महिला के साथ दुष्कर्म की घटना होती है। घटनाओं के बाद का अध्ययन यह भी बताता है कि यौन अपराधों में 27 फीसद अपराध तो पड़ोसियों द्वारा किए जाते हैं। वहीं 22 फीसद मामले ऐसे होते हैं जिनमें शादी के झांसे के नाम पर महिला का यौन शोषण किया जाता है। नौ फीसदी घटनाओं में तो परिवार के सदस्य ही शामिल पाए गए हैं। इसी प्रकार दहेज उत्पीड़न, घरेलू हिंसा, हत्या, ईव टीजिंग, सेक्सुअल harassment और अभद्र व्यवहार की बात की जाए तो इनसे जुड़े मामलों में भी इजाफा ही देखा गया है। ये रिपोर्ट्स तो उन मामलों पर आधारित हैं जिनके खिलाफ केस दर्ज किए जाते हैं। हकीकत तो यह है कि एक बड़ा हिस्सा अपनी शिकायतें दर्ज भी नहीं करा पाता है। कारण चाहे पारिवारिक दबाव हो या लोकलाज का भय या थाने तक न पहुँच पाना हो या पुलिस का लापरवाह होना। ये आंकड़े और कभी न दर्ज हो पाने वाली तमाम शिकायतें महिलाओं की असुरक्षा का खौफनाक मंजर सामने लाते हैं। इस स्थिति में सवाल यह है कि देश के नीति निर्माताओं व सरकार द्वारा ऐसे कौन-कौन से कानूनी और प्रशासनिक प्रयास किए जा रहे हैं जिससे महिलाओं के प्रति तमाम तरह के अपराधों को कम किया जा सके और उन्हें सुरक्षित वातावरण मुहैया कराया जा सके। तो आइए देखते हैं कि क्या है महिला सुरक्षा से संबंधित नियम कानून। देश में महिला सुरक्षा से संबंधित कानूनी प्रावधानों की कमी नहीं है। इनमें से कुछ प्रमुख हैं। घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा अधिनियम 2005, दहेज निषेध अधिनियम 1961, the indecent representation of women prohibition act 1986, The sexual harassment of women at workplace prevention, prohibition and redressal act 2013, बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 और the protection of children from sexual offence act 2012। इसके अलावा द क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट 2018 के द्वारा 12 साल से कम उम्र की बच्ची के साथ दुष्कर्म करने वाले को सजाए मौत सहित कठोरतम सजा का प्रावधान किया गया। इन तमाम कानूनों के अलावा गृह मंत्रालय द्वारा की गई कुछ पहलें बेहद अहम हैं, जैसे महिला सुरक्षा को लेकर मंत्रालय में अलग डिवीजन बनाया जाना, national database on sexual offenders और emergency response support system launch किया जाना आदि। साथ ही nirbhaya fund की भी स्थापना की गई। इस फंड को स्थापित करने का मकसद smart policing, safety management, camera आदि के जरिए महिला सुरक्षा स्थापित करना है। इन तमाम कानूनी प्रावधानों और व्यवस्थाओं के बावजूद भी देश में महिलाओं के प्रति अपराधों में कमी नहीं आई है, बल्कि प्रतिवर्ष इन अपराधों में इजाफा ही हो रहा है। ऐसे में यह सवाल पैदा होता है कि महिलाओं के प्रति बढ़ती हिंसा और अपराधों के पीछे क्या वजहें हैं और क्या कारण है कि देश में महिलाओं की सुरक्षा का माहौल नहीं बन पा रहा है। भारत में महिलाओं की असुरक्षा और यौन अपराधों की बढ़ती समस्या के पीछे जिम्मेदार कारकों में कानूनी, प्रशासनिक और राजनीतिक कमियां तो शामिल हैं ही, लेकिन इससे ज़्यादा हावी कारक नैतिक पक्ष और सामाजिक संरचना है। ऐसा कहा जाता है कि प्रकृति ने पुरुष को शारीरिक रूप से महिलाओं की तुलना में ज़्यादा ताकतवर बनाया है। इस धारणा ने सभ्यताओं के विकास के साथ ही और विकराल रूप धारण किया और समाज में पुरुषवादी मानसिकता और पितृसत्तात्मक सत्ता ने आकार ग्रहण कर लिया। सिंधु घाटी सभ्यता और सातवाहन जैसे कुछ ऐतिहासिक कालों को छोड़ दिया जाए तो हमारा समाज कभी भी महिला प्रधान नहीं रहा। यह पुरुषवादी मानसिकता हमेशा ही भारतीय समाज पर हावी रही है। आज हम भले ही आधुनिक युग में जी रहे हों, देश की अर्थव्यवस्था और समाज पर वैश्वीकरण का प्रभाव देख पा रहे हों, लेकिन पितृसत्तात्मक अवधारणा में कोई भी बदलाव नहीं आया है। दरअसल महिलाओं के खुद के प्रयासों और वक्त की मांग के कारण आज भले ही महिलाएं घरों से बाहर निकल रही हैं, काम कर रही हैं, लेकिन उनके प्रति पुरुषों की सोच में कोई खासा बदलाव नहीं हुआ है। इस बात को हम व्यवहारिक रूप से इस तरह समझ सकते हैं कि किसी महिला के साथ हुई यौन हिंसा या दुष्कर्म के बाद लोग पीड़िता में ही दोष ढूंढना प्रारंभ कर देते हैं। कभी लोग पीड़िता के कपड़े पर ऐतराज करते हैं, कभी देर रात घर से बाहर अकेले निकलने पर सवाल उठाते हैं, तो कभी महिला का कोई पुरुष मित्र है तो उसी बहाने उसके चरित्र पर सवाल उठाया जाता है। इतना ही नहीं, महिलाओं के प्रति अच्छा नजरिया विकसित किए जाने की राह में ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ विमन यानी महिलाओं को वस्तु के रूप में पेश किया जाना एक अन्य समस्या के रूप में उभरा है।
उपभोक्तावादी और भौतिकतावादी समाज में अपने उत्पाद को बेचने और प्रमोट करने के क्रम में कंपनियाँ नैतिकता के मानदंडों के परे विज्ञापन बनाती हैं, जैसे किसी पुरुष परफ्यूम के विज्ञापन में महिलाओं का गलत तरीके से प्रस्तुतिकरण किया जाना। इसी तरह महिलाओं के विभिन्न सौंदर्य प्रसाधनों के विज्ञापन में उनके सौंदर्य को निखारे जाने के अलावा और कोई मुद्दा नहीं होता। दरअसल इन विज्ञापनों के ज़रिए सांकेतिक रूप से यह समझा जा सकता है कि समाज में महिलाओं का सुंदर दिखना कितना ज़रूरी है। इसी क्रम में बॉलीवुड में महिलाओं को आइटम डांसर के रूप में पेश किया जाना और गीतों में अभद्र शब्दों का इस्तेमाल भी ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ़ विमेन की विचारधारा को ही बढ़ावा देता है। नैतिक पक्ष के कमज़ोर होने का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि भारत अश्लील साइट्स विज़िट करने वाले शीर्ष देशों में शुमार है और इन अश्लील साइट्स पर सर्च किए जाने वाले कंटेंट में बच्चों के साथ होने वाली सेक्सुअल एक्टिविटीज़ और घटित रेप घटनाओं पर आधारित पॉर्न वीडियोज़ सर्वाधिक ढूंढे जाते हैं। इससे भारतीय समाज की तेज़ी से विकृत होती मानसिकता का पता चलता है। भारतीय समाज की पुरुषवादी मानसिकता का एक अन्य उदाहरण है कि विवाह के बाद पुरुष किसी महिला के शरीर पर पूर्णतः अपना अधिकार समझता है और शारीरिक और मानसिक रूप से अपनी पत्नी का उत्पीड़न करता है। समाज के साथ साथ नैतिकता के मानदंडों पर भारतीय मीडिया का पक्ष भी खासा कमज़ोर रहा है। हालाँकि हमारे देश में यह प्रावधान किया गया है कि पीड़िता के नाम, फ़ोटो, चेहरे और अन्य पहचान संबंधी बातों को मीडिया द्वारा उजागर नहीं किया जाएगा, लेकिन भारतीय मीडिया अक्सर इस दहलीज को पार करती दिखाई देती है। असंवेदनशील तरीके से किसी दुर्घटना का मीडिया द्वारा किया जाने वाला नाट्य रूपांतरण भी मीडिया के अनैतिक पक्ष को उजागर करता है। सामाजिक संरचना और नैतिकता के मानदंडों पर कमज़ोर पड़ते भारतीय समाज की सोच के अलावा कानून, प्रशासन और राजनीति के स्तर पर मौजूद लूप होल्स को भी समझना बेहद ज़रूरी है। इन अपराधों के लिए बनाए जाने वाले कानूनों का कमज़ोर होना, उनके क्रियान्वयन में कमी, राजनीतिज्ञों की अनियंत्रित बयानबाजियाँ आदि राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी और असंवेदनशील सत्ता के सच को उजाले में लाती हैं। इन कड़ियों में पुलिस की लापरवाही, दुर्व्यवहार और कभी-कभी किसी मामले को गंभीरता से न लेना भी शामिल है। इन लापरवाहियों के कारण कई दफ़ा अपराधियों का बच के निकल जाना, सबूतों का मिट जाना और सही अपराधी की पहचान न हो पाना जैसी घटनाएँ घटित होती हैं, जिससे पीड़िता को न्याय मिलने में समस्या आती है। इसी तरह भारतीय दंड प्रणाली और न्याय प्रणाली में भी कुछ कमियाँ मौजूद हैं, जिस कारण पीड़िता को उचित और सही समय पर न्याय नहीं मिल पाता है। 2013 से पहले तो कई मामलों में पीड़िता को न्याय मिलने में 20-20 वर्षों तक का समय लग जाता था। कुछ मामले में तो पीड़िता की मृत्यु तक मामले का निपटारा नहीं हो पाता था।
2012 में हुए निर्भया केस के बाद justice j.s.verma समिति का गठन किया गया। इनकी रिपोर्ट में फास्ट ट्रैक कोर्ट्स के गठन, पुलिस का पीड़िता के प्रति व्यवहार, सजा तय करने की समयावधि आदि बातों को विनियमित करने की बात की गई। हालाँकि इसके बाद भी दुष्कर्म और दुर्व्यवहार संबंधी मामलों में इजाफा ही हुआ है। घटना और जनाक्रोश के बाद जागरूकता आई है और महिलाओं के भय में कमी और न्यायिक प्रशासनिक सुधारों जैसे व्यवस्थागत सुधारों के कारण मामलों को दर्ज किया जाने लगा है। ऐसे में सवाल है कि क्या हो आगे की राह? सुधारों की कड़ी में सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है सामाजिक बदलाव, जिसके अंतर्गत पुरुषवादी मानसिकता को बदलना, लैंगिक संवेदनशीलता विकसित करना जरूरी है। भारतीय समाज में लैंगिक असमानता का प्रारंभ लड़की के जन्म से पहले से ही प्रारंभ हो जाता है। जन्म से पहले भ्रूण हत्या, जन्म के बाद खान पान, शिक्षा के स्तर पर भेदभाव, किसी भी तरह के निर्णयन में महिलाओं की भागीदारी से शुरू हुआ भेदभाव का क्रम हर स्तर पर चलता रहता है। इसलिए सबसे पहले लैंगिक भेदभाव को कम किए जाने की आवश्यकता है। इन बदलावों के क्रम में समाज को एक संवेदनशील समाज बनाया जाना बेहद आवश्यक है। प्राथमिक स्तर पर परिवार द्वारा बिना किसी भेदभाव के लड़का तथा लड़की दोनों को बराबर मूल्य सिखाए जाने की आवश्यकता है। बच्चों को घर की महिलाओं से अच्छा व्यवहार करना, घर से बाहर भी उनके प्रति उचित आचरण करने के तौर तरीके को सिखाया जाना, महिलाओं के प्रति सकारात्मक नजरिए को विकसित करने की सख्त दरकार है। विद्यालयी स्तर पर भी इससे संबंधित मूल्य संवर्धन करने की ज़रूरत है। चूँकि मामले की जाँच से लेकर आरोपियों को पकड़ने, चार्जशीट दायर करने और अंतिम रूप से सजा सुनाए जाने तक पुलिस और न्यायपालिका की भूमिका बेहद महत्वपूर्ण है। इसलिए पुलिस और न्यायपालिका के स्तर पर भी सुधार करना बेहद लाजमी है। न्यायपालिका स्तर पर सुधारों की बात करें तो एक रिपोर्ट के मुताबिक देश में ऐसे मामलों से निपटारे के लिए एक हज़ार से ज़्यादा फास्ट ट्रैक कोर्ट की ज़रूरत है। साथ ही निर्भया कांड के बाद बनी नीति और उनका क्रियान्वयन सुनिश्चित करना भी बेहद ज़रूरी है। हाल ही में राज्यसभा की सांसद जया बच्चन ने अपराधी को जनता के हवाले करने और उनका मॉब लिंचिंग करने की बात कही। ये अवधारणा कुछ लोगों तक सीमित नहीं है, बल्कि समाज के एक बड़े वर्ग का मानना यही है कि सख्त कानून और कठोर दंड समाज को अपराध मुक्त बना सकता है। हालाँकि सख्त कानून से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन कानून बना देने मात्र से इसकी उपयोगिता नहीं सिद्ध हो सकेगी। कानून का उचित क्रियान्वयन हो, यह सुनिश्चित करना बेहद ज़रूरी है। संस्थागत सुधारों की दरकार को भी नकारा नहीं जा सकता।
सभी ज़रूरी जगहों पर सीसीटीवी कैमरा लगाना, यातायात और परिवहन में उचित सुरक्षा सुविधाएँ मुहैया कराना, महिला पुलिस थाने की संख्या बढ़ाया जाना, स्मार्ट पुलिसिंग, सोशल पुलिसिंग आदि व्यवस्थागत सुधारों में शामिल है। व्यक्तिगत स्तर पर भी लोगों को प्रयास करने होंगे। समाज में व्याप्त डर के माहौल को खत्म करने और विश्वास कायम करने में समाज के प्रत्येक व्यक्ति का योगदान जरूरी है। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। भारतीय कानून महिलाओं को एक सुरक्षित और भयमुक्त वातावरण देने में कहाँ तक सफल हो पाया है? महिलाओं को सकारात्मक और सुरक्षित माहौल प्रदान करने के लिए और किन किन पहलुओं पर ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है?